दोस्तो बॉलिवूड के मशूर अभिनीता सुनील शेटी सभिनीतरी के प्यार में बुरी दरा से पागल थे और छिप छिप कर रोते भी थे देखकर आपके भी हूश ओर जाएंगी से पहले अगर आपको भी सुनील शेटी अच्छे लगते हैं तो सुनील शेटी को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा ताजा खबरों की जानकरी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरू कर लीजेगा लेकिन उसी के साथ ही सुनील शेटी ने अपने अभीने को तराशनी की भी काफी कुशिश की जिसमें वह काफी हथ तक काम्याब भी रहे और 90 के दशक में तो सुनील शेटी बॉलिवड के बड़े अभीनीताओं की लिस्ट में शामिल थे और हर एक अभीनीतरी उनके साथ फिल्म करना चाहती थी बता दें के साल 1995 में सुनील शेटी ने माना शेटी से शादी कर ली थी और दोनों के दो बच्चे एक बेटा और एक बेटी भी हुए देखने में लगता था कि इन दोनों की जोड़ी सबसे अच्छी है और दोनों एक दूसरे को बेहिप प्यार भी करते होंगे तब ही इतनी जल्दी शादी भी कर ली थी लेकिन उसी समय खबरे आने लगी कि सुनिल शेटी शादी शुदा होने के बावज़िद भी किसी बॉली वर भीनित्री से प्यार करने लगी थी जी हाँ दोस्तो हम जह सब इतनी बारे में यहां बात करने जा रहे हैं वैस सुनिल बेंडरी हैं जो कि काफी समय तक सुनिल शेटी के साथ रिलेशनशिप में रही टक्तर फिल्म के दुरान साल 1995 में सुनील शेटी और सुनाली इंद्रे के बीच काफी नजदीक हैं देखने को मिलती रहीं और मीडिया में इनके बारे में खबरें आमे सुनने को मिल रही थी सुनील शेटी उस समय जादतर समय सुनाली के साथ ही बिताने लगी थे उन्हें सुनाली का साथ बहुत अच्छा लगता था हालांकि उनकी पत्नी माना शेटी इन सबी बातों को मानने के लिए कभी भी त्यार नहीं थी उन्हें सुनील शेटी और उनके रिष्टे पर पूरा विश्वास था खबरों की मानने तो इसी कारण सुनील शेटी कई बार अकेले में बैट कर रोते भी रहे थे यह बात उन्हें के एक दोस्त ने बताई थी और बाद में सुनील शेटी ने हमेशा के लिए सुनाली बेंदरे से अपना रिष्टा तोड़ने की बारे में फैसला कर लिया और सुनाली में भी शादी कर ली थी दोस्तों आपको कह लगता है कि सुनाली बेंदरे के साथ अगर सुनील शेटी शादी कर लेती तो इनकी जोड़ी कैसी लगती अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज से लाइक करें और शेयर करें दुनिया बर की वाइरल बात जानने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें